स्याही सूख नहीं पाती अखबारों की, नई खबरें आ जाती हैं बलात्कारों की। नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं national dastak. खबर पढ़ने से पहले मैं आपसे क्या कहूं, पहले तो जैसे ही महिलाओं की सुरक्षा पर बात करने का जब सवाल पैदा होता है तो उन सब नेताओं के भाषण और बयान दिमाग में चलने लगते हैं जिन्होंने बड़े-बड़े वादे किए थे चुनावी मंचों से। वो भाषण याद है, सहारनपुर की एक रैली में हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह जी कहते हैं कि आधी रात को आप गहना लाद कर सड़कों पर निकलिए, महिला सुरक्षित हैं। योगी आदित्यनाथ का वो स्टेटमेंट याद है जिसमें वो कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी अगर सत्ता में आएगी तो बहन बेटियों की इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जाएगा और जबरन संपत्तियों पर कब्जा किया जाएगा। मान लेते हैं कि कांग्रेस पार्टी के राज में महिलाओं के साथ उत्पीड़न होता आया है, लेकिन 2014 के बाद आप जब पेपर की हेडलाइंस देखेंगे, एनसीआरबी के आंकड़े देखेंगे तो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश जैसे कई राज्य सर्वश्रेष्ठ बन चुके हैं बलात्कार के आंकड़ों में। आए दिन महिलाओं के साथ उत्पीड़न होता है, अत्याचार होता है, लेकिन सरकार के लिए ये एक जुमला बन चुका है। महिलाओं की आबरू पे वो राजनीति रोटियां सेकते हैं, महिलाओं की आबरू को लेकर वो अपनी कुर्सी को बचाने का लगातार प्रयास करते हैं। उत्तर प्रदेश चुनाव याद है, वही उत्तर प्रदेश चुनाव जब हाथरस कांड हुआ था, उसी हाथरस कांड को किस तरीके से राजनीतिक मुद्दा बनाया गया था। एक बहुजन समाज की बेटी मनीषा वाल्मीकि की हत्या पर राजनेता जो है अपनी राजनीति रोटी सेक रहे थे। जाकर हाथरस रेप पीड़िता के घर जाकर वो अपनी चुनावी रोटियों को इस तरीके से भुना रहे थे कि उन नेताओं को उस परिवार की तकलीफें, दर्द कुछ भी महसूस नहीं हो रहा था, क्योंकि उनको सिर्फ अपनी कुर्सी का लालच दिखाई दे रहा था। अब तो हद हो गई कि बनारस से ऐसी घटना आ रही है जहां के सांसद हैं नरेंद्र मोदी जी, जो ये दावा करते हैं कि हमारे सरकार रहते हुए हमारी सरकार में महिलाओं को सबसे ज्यादा हक अधिकार मिला है, महिलाओं की सुरक्षा के लिए हमने कठोर कानून को इम्प्लीमेंट किया है। जरा वो देखें अपने ही राज्य में, अपने ही राज्य में क्या हो रहा है कि बनारस जैसे कैंपस में महिलाएं सुरक्षित नहीं है, छात्राएं सुरक्षित नहीं है, और ये सरकार दावा करती है कि महिलाएं आधी रात को गहना लाद कर जा सकती हैं। यही वो सरकार है कि एक तरफ तो लाल किले के मंच से हमारे नरेंद्र मोदी जी भाषण देते हैं कि महिलाओं को हम 50% रिजर्वेशन देंगे, महिलाओं को हम भागीदारी देंगे राजनीतिक पार्टी में आने के लिए। अपने ही गृह राज्य में वो क्या करते हैं कि बिल्किस बानो के आरोपियों को वो रिहा कर देते हैं। रिहा तक बात नहीं रुकती है, उनको माला पहनाई जाती है, मिठाइयां खिलाई जाती हैं। सोचिए, ये जो प्रोटेस्ट करते हुए आपको तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, ये बनारस कैंपस की हैं। छात्रा के साथ किस तरीके से मंचलों ने गुंडागर्दी करने की कोशिश की कि उसको जबरन किस कर लिया कि आधी रात को क्या महिला घूम नहीं सकती है? आधी रात को महिला बनारस जैसे, बीएचयू जैसे यूनिवर्सिटी के कैंपस में सुरक्षित नहीं है, तो सोचिए महिलाएं कहाँ सुरक्षित रहेंगी। महिलाओं को एक तरफ तो दावा करती है हमारी सरकार कि महिलाओं के हित में काम करेंगे। नरेंद्र मोदी जी लगातार अपने भाषणों में कहते हैं कि हम महिलाओं के हित में ये पॉलिसी लाएंगे, महिलाओं के हित में ये पॉलिसी लाएंगे। अरे पहले महिलाओं को सुरक्षित तो कर लीजिए, महिलाओं को पहले महफूज तो रहने दीजिए। महिलाओं के साथ लगातार उत्पीड़न होता रहता है, लेकिन सिर्फ महिलाओं की जो आबरू है वो या तो चुनावी भाषणों का जुमला बन जाती है या पेपर की हेडलाइंस बन जाती हैं। क्योंकि सरकार को कोई मतलब नहीं है आपकी इज्जत से, सरकार को कोई मतलब नहीं है आपकी बहन बेटियों की सुरक्षा से। इस सरकार में बैठे लोग सिर्फ तानाशाह हैं, इस सरकार में बैठे लोगों की औलादें नहीं हैं। वो क्या समझेंगे बच्चियों का दर्द, वो क्या समझेंगे महिलाओं की चीखें, वो क्या समझेंगे महिलाओं पर क्या गुजरती है जब उनके आत्मसम्मान को रौंदा जाता है, जब उनकी सुरक्षा पर सवाल होता है। हम महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार सब सहने को तैयार हैं, लेकिन जब बात आबरू पे आ जाए, जब बात इज्जत पे आ जाए, जब बात महिला की सुरक्षा पर आ जाए, तो कैसे खामोश रहा जा सकता है? सरकार से सवाल होना चाहिए, तमाम मीडिया कर्मियों से सवाल होना चाहिए, क्योंकि ये वही सरकार है जो सुरक्षा का दावा देकर सत्ता में आती है। सोशल मीडिया पे लगातार लोग सवाल कर रहे हैं नरेंद्र मोदी जी से, क्यों आप ही के राज्य में महिला सुरक्षित नहीं रहेंगी तो बाकी राज्यों पे हम सवाल कैसे खड़ा कर सकते हैं? सोचिए, यूपी के बनारस के बीएचयू परिसर में रात छात्रा अपने दोस्त के साथ घूम रही थी। बुलेट सवार तीन लड़कों ने जबरन किस किया, कपड़े उतरवाए, गन पॉइंट छात्रा का वीडियो बनाया। ये है आईआईटी बीएचयू के सैकड़ों छात्र विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और कड़ी सुरक्षा की मांग कर रहे हैं। सोचिए, कैंपस के बीच में बच्चियां सुरक्षित नहीं हैं, कैंपस के बीच में छात्राएं सुरक्षित नहीं है। कैसे कैसे एक महिला चार दीवारी से निकलकर कॉलेज यूनिवर्सिटी पहुंचती है। नरेंद्र मोदी जी कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। अब तो ये हालत हो गई है, ये हालात होते जा रहे हैं कि बेटी को छुपाना पड़ रहा है, बेटियों को दरिंदों से बचाना पड़ रहा है, बेटियों को दरिंदों से उनकी सुरक्षा को लेकर चार दीवारियों में रखने के लिए माँ-बाप मजबूर हो गए हैं, क्योंकि सरकार तो बेऔलाद है। सरकार को कोई मतलब नहीं आपकी दुख तकलीफों से, सरकार को कोई मतलब नहीं है बहन बेटियों के दर्द से। कन्हैया कुमार लिखते हैं कि मणिपुर में बहन बेटियों को नंगा घुमाया गया, पूरे देश ने देखा। देश में सबसे बलात्कार दिल्ली में होता है, जिसकी कानून व्यवस्था अमित शाह के हाथ में, और सबसे ज्यादा क्राइम योगी आदित्यनाथ के राज्य उत्तर प्रदेश में होता है। जनता ही तय करे कि तथाकथित तालिबानी मानसिकता कहाँ हावी है। योगी आदित्यनाथ कहते हैं कांग्रेस को सत्ता में नहीं लाना है क्योंकि आपकी बहन बेटियां सुरक्षित नहीं रहेगी। तो जनाब आप ही सत्ता में रहिए, लेकिन बहन बेटियों को सुरक्षित प्रदान तो कीजिए।
बहन बेटियों की इज्जत को बचाइए तो सही। दरिंदे मनचले न जाने कितनी राहगीर चलती हुई महिलाओं को छेड़ते हैं, छेड़खानी तक सीमित नहीं रहते। बर्बरता की स्थिति इस कदर अपनी चरम सीमा पर है कि महिला कहीं भी सुरक्षित नहीं है। उत्तर प्रदेश से दिल दहलाने वाली घटना हमारे सामने आ रही है कि किस तरीके से एक लड़की के साथ किस तरीके से उत्पीड़न किया जाता है। उत्तर प्रदेश में बहाने से बुलाकर सवर्ण जाति के लोगों ने किया रेप, आटा चक्की में डालकर तीन टुकड़ों में काट दिया। सोचिए, ये है उत्तर प्रदेश की हालात, जिसका डंका विदेशों में बजता है, जिसको सर्वश्रेष्ठ राज्य का खिताब मिल चुका है, जिसको अपराध मुक्त राज्य कहा जाता है, उसी अपराध मुक्त राज्य की हम आपको खबरें बता रहे हैं कि यूपी के बांदा में किस तरीके से बहुजन समाज की महिला के साथ बर्बरता की गई है। दलित महिलाओं के गैंग रेप के बाद हत्या, सिर पर सिर और हथेली को काटकर अलग किया, आटा चक्की पर मिली न्यूड बॉडी। मामला उत्तर प्रदेश के बांदा का है। योगी से सवाल पूछा जाना चाहिए कि आरोपी राजकुमार शुक्ला, बउआ शुक्ला और रामकृष्ण शुक्ला भी गाजा पट्टी से आए हैं। सोचिए किस तरीके से बहुजन समाज की महिलाओं की तो आबरू आबरू नहीं होती है। एक तो आप इस देश में अपने जेंडर के आधार पर भेदभाव झेलते हैं और दूसरा आप अगर बहुजन समाज की महिला हैं, जेंडर के आधार पर और जाति के आधार पर दोहरा आपका उत्पीड़न होता है, दोहरे स्तर पर आपका शोषण होता है। सरकार सिर्फ बहुजन की बात करती है, सरकार लगातार ओबीसी एससी माइनॉरिटी की बात करती है। लगातार मध्य प्रदेश चुनाव नजदीक है, राजस्थान चुनाव नजदीक है और कांग्रेस पार्टी की बात करें, मोहब्बत की दुकान खोल रही है, उन्हीं के राज्य, उनका राज्य भी कम नहीं है। लगातार महिलाओं के साथ बर्बरता की जाती है, शोषण किया जाता है, लेकिन सरकार सिर्फ महिलाओं की इज्जत और सुरक्षा को तार तार कर कर सिर्फ चुनावी जुमला बनाती है महिलाओं की आबरू को। किस तरीके से ना बच्ची एक हॉस्टल के परिसर में सुरक्षित है, ना बच्ची अपने घर के गलियों में सुरक्षित है। किस तरीके से उस बहुजन बेटी के साथ बर्बरता की गई कि उसको आटे की चक्की में डालकर तीन टुकड़ों में बांट दिया। एक विशेष जाति के लोगों की इस तरीके की हरकतों को बढ़ावा कैसे मिलता है? क्या प्रशासन उनके साथ है या सरकार उनके साथ है या विशेष जाति के होने के नाते उनको विशेष अधिकार दिया जाता है? आपकी इस वीडियो पे क्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आखिर महिलाओं की आबरू के साथ कब तक खिलवाड़ होता रहेगा, महिलाओं की इज्जत को कब तक चुनावी जुमला बनाया जाएगा, महिलाओं की इज्जत के नाम पर कब तक ये सरकारें अपनी राजनीतिक रोटियां सेकेंगी। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।